संपूर्ण कलिस्या आज सभी संतों का पर्व मनाती है आत्मदेश्विन टिवी की सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा जैशू आज हम सभी संतों का पर्व मनाते हुए संपूर्ण कलिस्या के साथ, बहुत उस्सा के साथ, उमन के साथ सबी संतों को याद करते हैं उनकी मध्यस्त प्राथना मांगते हैं संत हमारे ही समान इस दुनिया में रहे लेकिन उन्होंने उस छोटे कार्यों को किया जो कोई भी नहीं करना चाहता था और ईश्वर ने उन्हीं कार्यों के द्वारा उन्हें महान बनाया है हम देख सकते ही संतों का जीवन बहुत ही शंगशपूर्ण, बहुत ही प्रभावशाली, बहुत ही शिक्षाप्रद हुआ करता है संत कोई स्वर्ख से नहीं आते हैं वे हमारे बीच में रहकर, हमारे समान जीवन बिताकर प्रभु के कार्यों करते हैं लेकिन वे सभी उन बातों से दूर रहते हैं जो प्रभू को अप्रिय है जो प्रभू को प्रिय नहीं है उन सभी चीजों से वे दूर रहते हैं तो इसलिए उनका दर्जा हम सभी से उपर उठ जाता है और आज हम और आप संत बनने के लिए ही बुलाए गए हैं जब कोई संत बनता है तो उसमें विशेश रुप से यहां देखा जाता है कि उसकी मद्दस प्राथना करने से किसी को चंगाई हुई है नहीं यदि कलिस्या किसी को संथ घोशित करती है तो यहां देखा जाता है कि उस संथ के द्वारा कोई उनके माध्यम से प्राथना करता है तो उस विक विज्ञानिक नहीं दे सकता, नहीं डॉक्टर दे सकता है, पाले उसका निरिक्षन होता है, परिक्षन होता है, उसके बाद ही संत घोशित किया जाता है, वचमतकार सभी रूप से, सभी प्रकार से इस मानुव्य कल्पनाओं के परे रहता है, तो इसलिए उसे संत घोशित कि जाता है यह इश्व द्वारा प्रदत कृपाजान उन सभी व्यक्तियों को है जो प्रभु के कारियों को पुईतरता से जीवन बिटाते हुए करते हैं इसलिए आज के सु समाचार संतमती अध्याए 5 प्रसंक्या 1 से 12 में प्रभु हम से इसलिए कहते हैं प्रसंक्या 3 में धन्येवे जो अपने को दीन हीन समस्ते हैं स्वग राज उन्ही का है आज प्रभु हम से कहते हैं मत्या ध्याए 5 प्रसंक्या 1 से 12 में प्रसंक्या 3 में प्रभु कहते हैं धन्येवे जो दीन हीन है स्वग राज उन्ही का है प्रभुपस्ण के अचार में कहते हैं धन्य है वे जो नम्र है उन्हें प्रतिग्याद देश प्राप्त होगा धन्य है वे जो शोक करते हैं उन्हें स्वान्त ना मिलेगी धन्य है वे जो धर्मिक्ता के भूके और प्यासे है वे तरप्त किये जाएंगे धन्य है वे जो दयालू है उन पर दया की जाएगी धन्य है वे जिनका हरदे निर्मल है वे इश्वर के धर्शन करेंगे धन्य है वे जो मेल कराते हैं वे इश्वर के पुत्र कह लाएंगे धन्य है वे जो धार्मिक्ता के कारण अत्याचार साहते हैं स्वग राज उन्ही का है प्रभू आगे कहते हैं कि धन्य हो तुम जब लोग मेरे कारण तुम्हारा अपमान करते तुम पर अत्याचार करते और तरह-तरह के जूटे दोश लगाते हैं जीहा कृष्म प्रिय भाई और भहनू इन सभी गुणों का एक संत में होना बहुत है आउश्रक है भले ही वह संत अपनी जगह पर रेकर निरंतर लोगों के लिए प्रातना करता है अपनी पिडाओं को सहते हुए भी वो प्रभू का इस्मरन करना कभी नहीं छोड़ता है वही संत कहलाता है इसलिए आज संपूर्ण कलेसिया संतों को याद करती हैं जिन का नाम संतों की गणना में नहीं है उन सभी को भी हम याद करते हैं जो अपना जीवन संतों के समान बिताए हैं और हमने देखा होगा कि हमारे गाओं में, हमारे शहर में, हमारी पल्यों में कि किस प्रकार से कई लोग संतों की समान जीवन बिताते हैं और वह इश्वय को प्राप्त हो जाते हैं आज हम उन सभी को भी याद करते हैं, क्योंकि हर कोई संत बनने के लिए बुलाए गए हैं, आएकरिस्ट में प्रिभाई और भेनों, आज हम विशेशुप से सभी संतों की मज्दस्ता मांगे, उनसे प्रातना मांगे, कि विस्वर्ग में हम सभी के लिए निरंतर, हमेशा हमे के लिए फे से में हमेशिया, कि विस्वर्ग में हम विस्वर्ग इंचितै के लगी जेए। झाल झाल